हाँ तो मेरा नाम है ग़ुलाम दस्तगीर। मैंने किया है एनईडी यूनिवर्सिटी से सिविल इंजीनियरिंग 1990 में। उसके बाद मैं चला गया था केडीए कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी, फिर वहाँ से मैं चला गया था अमेरिका मिशिगन यूनिवर्सिटी डेट्रॉइट में। तो आज की जो इन्फॉर्मेशन वीडियो है वो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे उनका मज़हब था यहूदी, यानी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मानने वाले थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, यानी कि तौरेत को। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बाइबल दी, यानी कि इंजील दी, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ईसाई, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने तौरेत दी और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले यहूदी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद आए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो थे तैंतीस साल की उम्र में आसमानों की तरफ उठाए गए। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब तबलीग का काम करते, अल्लाह का पैगाम पहुंचाते लोगों को, और कहते कि देखो तुम जो कुछ घर से खा के आते हो ना, वो मैं तुम्हें बता देता हूँ तुमने घर से तुम घर से क्या खा के आए हो, और जो कुछ तुम अपने घर में छुपा के रखते हो वो भी मैं तुम्हें बता देता हूँ कि तुमने अपने घर में क्या छुपा के रखा है। और नाबीना को मैं बीना कर देता हूँ, जो अंधा होता है उसको आंखें दे देता हूँ, और मुर्दे को ज़िंदा कर देता हूँ, और किसी आदमी को कोई भी बीमारी हो, किसी भी टाइप की बीमारी हो, बरस वर्स की होती थी उस ज़माने में, तो उससे मैं शफा भी दे देता हूँ। कोई भी बीमारी हो, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उससे शफा दे देते हैं बग़ैर दवा के। और फिर तुम देखते नहीं कि मैं मिट्टी से परिंदे बनाता हूँ और फिर उनमें फूंक मारता हूँ और ये हवा में उड़ते हुए नज़र आते हैं। तो ये भी करते थे। तो उस ज़माने में जो बादशाह था उसने देखा कि ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है ऐसे मुअज्ज़ात कर रहे हैं, तो इससे ये है कि सारे लोग जो हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मानने लगेंगे, तो मेरी बादशाह चली जाएगी। तो उसने अपने जासूस को बोला कि भाई जाओ, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लोकेट करो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम किधर है। तो ये जासूस गया तो इसने जाके लोकेट किया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक जगह, एक रेस्टोरेंट है, उसमें शाम के टाइम पे वेटर की जॉब करते हैं। वेटर कहते हैं वो जो खाना खिलाता है ना रेस्टोरेंट में शाम में दो चार घंटे तो ये जॉब करते हैं। तो उसके बाद जब ये मुखबर आया तो इसने बताया बादशाह को कि भाई ये यहाँ ये फलां जगह है और यहाँ पे शाम के टाइम पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जॉब करते हैं। तो फिर उसने अपने फ़ौज को भेजा मुखबर के साथ और कि जाओ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सफाया कर दो, ताकि क्योंकि ये तो बढ़ते जा रहे हैं इनके मानने वाले, तो ये तो मेरी बादशाहत मेरे हाथ से निकल जाएगी। तो बादशाह के जो सुपर सालार फ़ौज थी वो उनके साथ मुखबर के साथ गई शाम के टाइम पे उस जगह पे जहाँ पे ईसा अलैहिस्सलाम होते जॉब करते थे। ठीक है, फिर क्या हुआ कि जब ये पहुँचे तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरिश्ते भेजे और आसमान पे उठा लिया। जिस वक्त ये आसमानों पे उठाया गया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को, तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र थी तैंतीस साल, थर्टी थ्री ईयर्स। और ये जो मुखबर था इसको सज़ा देनी थी अल्लाह ने, तो इसको इसकी शक्ल बना दी गई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जैसी। तो इस मुखबर को इन लोगों ने सूली पे चढ़ाया है। तो तो कुछ लोगों का बिलीव ये है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पे चढ़ाया गया, कुछ लोगों का बिलीव है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठा लिया गया। अब जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में अल्लाह की तबलीग करते थे, तो फिर उन्होंने एक मैसेज दिया था कि भाई मेरे बाद एक पैगंबर आएगा जिसका नाम होगा मोहम्मद, मोहम्मद नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो एक दीन लेके आएंगे, तो उस दीन को फॉलो करना है। तो ये मैसेज दिया था। ठीक है, अब क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मैसेज था तो लोगों को पता था कि आप यहूदियों को, ईसाइयों को पता था कि मोहम्मद आएगा।
यानी कि मोहम्मद नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आएंगे। तो उन, उनके, उनको जो इन्फॉर्मेशन थी उसके हिसाब से ऐसा था कि उनको ये था कि ये मोहम्मद आएंगे बनी इसराइल में और मोहम्मद आ गए बनी कुरैश में, तो वहाँ से वो मिसगाइड हो गए। इसको आसान करके बताते हैं कि यहूदी ईसाई ये समझ रहे थे कि मोहम्मद आएगा चाइना में और मोहम्मद नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आ गए अमेरिका में। तो अब उनको तो कन्फ्यूज़न हो गया ना कि वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मोहम्मद जो है वो आएगा बनी इसराइल में और वो आ गए बनी कुरैश में। तो ये मसला हुआ है। तो इसको आसान करके मैंने आपको बता दिया है कि आप वो समझ रहे थे, यहूदी ईसाई ये समझ रहे थे कि मोहम्मद आएगा चाइना में और मोहम्मद आ गया अमेरिका में। अब अब ईसाई और यहूदी इस बात को मानते हैं कि मोहम्मद नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम इस दुनिया में आए और इस दुनिया से आगे चले गए, ये बात वो मानते हैं। तो वो किसी अब ईसा अलैहिस्सलाम के जो मानने वाले हैं वो किसी मोहम्मद नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम का इंतज़ार नहीं कर रहे हैं, बल्कि उनको ये पता है कि मोहम्मद आए और आके चला गया। तो उसके मानने वाले दो बिलियन हैं और ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले टू पॉइंट फोर बिलियन हैं। तो चार सौ मिलियन ज़्यादा हैं मूसा ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले। तो सबसे ज़्यादा जो इस दुनिया में हैं वो ईसाई हैं, टू पॉइंट फोर बिलियन। उसके बाद आ जाता है मुसलमानों का दो बिलियन। उसके बाद आ जाते हैं ये नॉन बिलीवर्स जिन्होंने बुत बनाए, इनकी पूजा करी, हिंदू और बुद्धिस्ट, ये दो बिलियन है। और उसके बाद आ जाता है तीसरा नंबर उन लोगों का जिन्होंने डार्विन की थ्योरी का, यानी कि साइंस कहती है ना कि एवोल्यूशन है, कि कायनात खुद ब खुद बन गई, अल्लाह वल्लाह कोई नहीं है, तो ये भी इतने ही हैं, दो बिलियन जितने मुसलमान हैं। तो ये है तीनों रिलीजन्स। तो एक रिलीजन जो है एक लाख चौबीस हज़ार पैगम्बर अल्लाह ने भेजे, तो इन लोगों को अल्लाह ने बनाया। अब ये भी हमेशा सवाल होता है ना कि किसने अल्लाह को बनाया, किसने किसी अल्लाह ने बनाया। तो एक एक तो एक लाख चौबीस हज़ार पैगम्बरों को जिसने माना वो उसको अल्लाह ने बनाया, क्योंकि एक लाख चौबीस हज़ार पैगम्बर अल्लाह ने भेजे, तो उससे आप यहूदी हुए, ईसाई हुए, मुसलमान हुए, ठीक है।
अब अल्लाह की ज़रूरत थी लोगों को तो लोगों ने बुत बना लिए, गाय की पूजा शुरू कर दी, आग की पूजा शुरू कर दी, चाँद की पूजा शुरू कर दी, सितारों की पूजा शुरू कर दी। तो जो चीज़ इंसान के सामने आई, उसकी पूजा इसने शुरू कर दी और पूजा इसलिए करी कि अल्लाह ने बनाया ही था इंसान को इबादत के लिए। तो इंसान को अल्लाह ने बनाया था अल्लाह की हम्द सना के लिए। तो इसलिए अल्लाह ने बनाया इंसान को इबादत के लिए था तो अल्लाह को उसको जो चीज़ सामने आई, उसने उसको, उसकी पूजा पाठ शुरू कर दी। तो इसी तरीके से सबसे ज़्यादा पूजा करते हैं लोग बुतों की। अब अब बुतों की जो पूजा करते हैं तो अल्लाह ने भी कहा कि भाई देखो, हमने तो इंसान को ये कहा नहीं था कि भाई बुतों की पूजा करो, ये तो इनको इन्होंने खुद ही कर लिया। खुद ही बुत बना लिया, उनकी पूजा शुरू कर दी। अल्लाह ने तो कहा नहीं था इनको बुतों की पूजा करने के लिए। और ये साइंस जो है, ये भी फेलियर है, क्योंकि इनको, इन्होंने ये कॉन्सेप्ट दे दिया कि कायनात खुद ब खुद बन गई है तो वो भी एक बेकार है। तो वो कायनात खुद ब खुद नहीं बनी है, इसको बनाने वाला है अल्लाह के साथ। और अल्लाह ने जब इस कायनात को बनाया है तो ये भी बताया कि मैंने इस कायनात को कैसे बनाया है। तो कुन फ़यकून के मैंने कहा कायनात से हो जा और कायनात कहती हो गई और फिर छः दिन में हमने इसमें बादल बनाए, चाँद बनाया, सूरज बनाया, समंदर बनाए, पहाड़ बनाए। तो इस तरीके से हमने छः दिन में इस पूरी कायनात को मुकम्मल किया। तो इसलिए यह है कि अब अब आ जाते हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तैंतीस साल की उम्र में इस दुनिया से उठा लिए गए, ठीक है। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा इस दुनिया में आएँगे। कब आएँगे इसका किसी को पता नहीं। तो ईसाइयों का, यहूदियों का ये भी बिलीव है कि जिस जगह से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उठाया गया था, उसी जगह पे दोबारा वहाँ पे उतारा जाएगा, ठीक है। अब मुसलमानों का ये बिलीव है कि मस्जिद मस्जिद दमिश्क में जो मस्जिद है उसमें उतारा जाएगा। तो दो डिफरेंट बिलीव हो गए ना। एक कह रहे हैं कि ईसाई यहूदी कह रहे हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वहाँ उतारा जाएगा जहाँ पर से उठाया गया, और दूसरा मुसलमानों का जो बिलीव है कि वो दमिश्क में मस्जिद में उनको वहाँ पे उतारा जाएगा। तो तैंतीस साल की उम्र में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को उठाया गया और तैंतीस साल की उम्र में ही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर भेजा जाएगा।
तो उसके बाद अब ये अब ये फिर कंफ्यूजन के शिकार होंगे, जैसे मोहम्मद के साथ हुआ, नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम के साथ हुआ, इन ईसाइयों ने और यहूदियों ने कंफ्यूजन का शिकार हो गए, उनके लोकेट नहीं कर सके। तो अब ये फिर इसको दोबारा लोकेट करने में इनको प्रॉब्लम्स होंगी। तो फरिश्तों का जो, अब फरिश्तों का बताते हैं। देखिए, फरिश्ते चलते हैं अल्लाह के अहकामात से, ठीक है ना? अल्लाह ने कहा, नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम को घर से उठाओ, मस्जिद अक्सा लेके जाओ और फिर सातवें आसमान पर मेरे पास ले आओ। शब मेराज जो है, वो नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम को घर से उठाया और घर पे छोड़ के गए। तो ये कॉन्सेप्ट डेवलप हुआ ना फरिश्तों का कि घर से उठाया, घर पे छोड़ के गए तो ईसा अलैहिस्सलाम को भी फरिश्तों ने जहाँ से उठाए वहीं छोड़ के जाएँगे। ठीक है? अब अल्लाह के इख्तियारात में ये है कि अल्लाह चाहे तो किसी को जहाँ से उसने उठाया है, वहाँ के बजाय किसी और जगह से उतार उतार दे। फरिश्तों के इख्तियारात में नहीं है। अब समझें इस बात को कि फ़रिश्तों के इख्तियारात में ये बात नहीं है कि फ़रिश्तों के इख्तियारात में सिर्फ ये बात है कि जो अल्लाह ने उनको कहा करने के लिए उन्होंने वो करना है, ठीक है। फ़र्ज़ करें शब मेराज में नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा वसल्लम को फ़रिश्ते उठाते घर से और छोड़ के चले जाते मस्जिद अक्सा में, तो पॉसिबल था ना। तो इसी तरीके से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अगर अल्लाह ने एक जगह से उठाया है तो दूसरी जगह उतारा जा सकता है। तो क्योंकि फ़रिश्तों के इख्तियार में नहीं है, लेकिन अल्लाह के इख्तियार में अल्लाह जो हुक्म फ़रिश्तों को देगा वो कर देंगे। तो इसलिए ये एक थोड़ा सा मिसगाइडिंग है। फिर बताया गया कि भाई थर्टी थ्री ईयर्स की एज में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आएंगे, जिस उम्र में ये गए हैं उसी उम्र में वापस आएंगे, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र होगी सत्तर साल। तो थर्टी थ्री ईयर में से अगर आप माइनस कर दें सत्तर तो थर्टी सेवन बचते हैं। तो थर्टी सेवन ईयर्स की जो बाकी की ज़िंदगी थर्टी सेवन ईयर्स की हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में गुजारेंगे और उसके बाद इस दुनिया से चले जाएंगे। और इन थर्टी सेवन ईयर्स में ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं उनकी शादी होगी और उनकी वाइफ का नाम होगा सारा और उनके दो बेटे भी होंगे।
तो बेटों के नाम नहीं बताएँ। तो ये है सूरत तो ये है कि ये सबको पता है, सारी चीज़ें सबको पता है। बस अपने अपने हिसाब से लोग उसको आगे पीछे करते हैं। यहूदी, ईसाई, मुसलमान सब जो है ना, सबको पता है। लेकिन ये सब अपने आगे, अपने हिसाब से उसको आगे पीछे करते हैं तो ये गलत तरीका है। तो सबको एक जगह जमा होना चाहिए। तो अगर जब जमा होंगे एक जगह तो फिर ये मसले मसाइल नहीं होंगे। तो ये है इसकी आज की इंफॉर्मेशन। ओके, अल्लाह हाफिज़।